तेर्पती बालाजी मंदिर, यहां भोति प्राचिन मंदिर है आंधपर देश में वो आंधपर देश में भगवांन स्री बालाजी भगवान के दशन कर लेके लिए सिर्फ भारत से नहीं विदेशों से भी लोग भक्त गन हुआ पर पदारते हैं जब जगन मोहन रड़ी की जब सरकार थी तो उसकी सरकार के समय पर हमारे धर्म को अपवित्र करने का शेडिंतर किया गया तो आज वो सामने आ रहा है। चंदरवाबी नैडुजी की टीडिपी की सरकार बनने के बाद में उस शेडिंतर को उजागर करने का परहतनी किया गया है। पती बाला जी भगवान के दर्शन करने जब जाता है ना तो खास करके अडोस पोडोस परिवार के लोग कहतें के बाला जी भगवान का लड़ू लेकर आई है। और जब बाला जी भगवान का लड़ू प्रशाद के रूप में परिवार में बाटा जाता है तो बड़ी उससा से बड़ी पवित्रता से उस लड़ू को गरहन किया जाता है। लेकिन उसी लड़ू में बीफ आईल यानी गाए भैंस का जो चर्वी होती है उसका आईल निकालकर उस लड़ू में मिलाया जा रहा था जगन मोहन रड़ी की सरकार के समय पर। पॉम उइल और जानवरों का उइल पता ने किन-किन जानवरों की चर्वी से उइल निकालकर उन लड़ू में मिला जा रहा था। लेकिन आज टीड़ी पी की सरकार चंदुबाव नैडुजी मुक्ह मंतरी बनने के वाद में जो जगन मोहन एक पापी मुक्ह मंतरी था। आज तो खतम हो गया वो एक पापी मुक्ह मंतरी ने हमारे मंदिर को अपवित्र करने का शडंति कया गया। मैं हमारे मुख्य मंत्री चंद्रुबाबि नैडु जी से निवेदन करना चाहता हूँ कि इसने जगन मोहन रड़ी ने जो पाप किया है वो जनता के सामने आप लेकर रहे और हमारे अमेश्या जी होम मिनिस्टर जी से निवेदन करना चाहता हूँ प्रधान मंत्री मोधी जी से निवेदन करना चाहता हूँ कि आप लोग भी कहीं बार उस प्राचिन मंदिर के दर्शन करने गए आप लोगों ने भी उस लड़ को गहन किया ये इसकी सरकार के समय पर तो पता नहीं क्या हुआ होगा तो इसलिए कि मैं मोदी जी से अमिश्या जी से खास करके मुख्य मंत्री जी जो चेंद्रवावि नैडु जी है उन से निवेदन करना चाहता हूँ कि इसके शेडेंतर को पब्लिक के सामने लेकर आए और ऐसे रिक्ति को तुरंत अरेश्ट करे यहां मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि आए जी जवेदन करना चाहता हूँ